नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज नींबू के बारे में जानकारी लेकर आए हैं। भारत को नींबू वर्गीय फलों का घर माना जाता है। केले व आम के बाद नींबू वर्गीय फलों का भारत में क्षेत्रफल की दृष्टि से तीसरा स्थान है।
यह फल अपने गुणों के कारण खास लोकप्रिय है। यही कारण है कि गर्मियों में इसके भाव सौ रुपये प्रति किलो से भी अधिक पहुंच जाते हैं। इसमें औषधीय गुण मौजूद होने के कारण इसके फलों का उपयोग विभिन्न तरीकों से किया जाता है। इनकी रोपाई के लिए पौधे किसी विश्वसनीय स्रोत अथवा सरकारी नर्सरी से ही पौधे खरीदें। खरीदते समय यह ध्यान रखें कि स्वस्थ व रोग मुक्त हों, या फिर अपने नज़दीकी कृषि विश्वविद्यालय से इनके बीज मंगा सकते हैं। बीजों द्वारा पौधे तैयार करने पर इनकी उपज थोड़ा देर से प्राप्त होती है, लेकिन इनके पौधे काफ़ी समय तक फल देते रहते हैं, लगभग चालीस से पचास वर्ष तक। और यदि वहीं पर आप एयर लेयरिंग द्वारा या क्लोन विधि द्वारा इनके पौधे तैयार किए जाते हैं तो दस से पंद्रह वर्ष में ही पौधे सूख जाते हैं, लेकिन उत्पादन बहुत जल्दी मिलने लगता है। यदि पौधे बीजों द्वारा तैयार किए गए हैं तो इनकी दूरी लगभग पंद्रह फीट रखनी चाहिए, और यदि क्लोन या एयर लेयरिंग से तैयार किए गए हैं तो इनकी दूरी लगभग आठ से दस फीट रखनी चाहिए। कागजी नींबू में स्वाभाविक तौर पर कटाई छटाई की आवश्यकता नहीं होती है, परंतु रोपण के प्रारंभिक वर्षों में पौधों को सही आकार देने के लिए इनकी कटाई छटाई आवश्यक होती है। पौधे लगाने के बाद दो तीन वर्षों तक कतारों में खाली पड़ी जगह पर कोई उपयुक्त फसल लेकर कुछ आमदनी की जा सकती है, जैसे दलहनी फसलों में मूंग, मटर, उड़द, लोबिया, चना इत्यादि। फलों की तुड़ाई का सही समय उगाई जाने वाली किस्म एवं मौसम पर निर्भर करता है। कागजी नींबू के फल पाँच से छः महीने में पककर तैयार हो जाते हैं। फलों का रंग जब हरे रंग से पीला होना शुरू हो जाए तब फलों की तुड़ाई कर लेनी चाहिए। एक पौधे से सामान्यतः हज़ार से बारह सौ फल प्रतिवर्ष प्राप्त हो जाते हैं। यदि आप इसकी खेती नहीं करना चाहते हैं या नहीं कर पा रहे हैं तो अपने डेली उपयोग के लिए एक पौधा तो लगा ही सकते हैं और डेली उपयोग कर सकते हैं। और यदि जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस।